नमस्कार दोस्तों, real support के एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं जो है आपको Junior Assistant से रिलेटेड जितने भी कमेंट आए हैं उनका भी आंसर आपको इस वीडियो में दिया जाएगा। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देख सकते हैं, क्योंकि जिसने भी ये कमेंट किया है उसके अलावा और भी जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए भी ये हेल्पफुल होगा, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप जो है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों जो पहला कमेंट है मेरे पास आया है तो वो ये है कि क्या फॉर्म भरने के एक साल बाद अगर मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट होता है तो क्या उसका नंबर जो है, एकेडमिक नंबर जो है वो जुड़ेगा मेरिट में या नहीं। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि जैसे ही नोटिफिकेशन आता है तो उससे पहले आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट रहेगा, तभी आपका जो है एकेडमिक में नंबर जुड़ेगा। दूसरा है दोस्तों, सेकंड कमेंट है कि क्या LDC school में सिंचाई विभाग से ज़्यादा वर्कलोड होता है। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि अगर आप जानकारी के इच्छुक हैं, आपको किस टाइप की फ़ाइल मिले हैं ये डिपेंड करता है। अलग अलग विभाग में अलग अलग वर्कलोड होने के साथ साथ आपको किस फाइल पे काम करना है ये इम्पोर्टेंट होता है। अगर आप जानकारी के इच्छुक हैं, काम करना चाहते हैं तो आपके लिए जो है वर्कलोड है, लेकिन अगर आप जानकारी नहीं चाहते हैं, बस किसी तरह से काम को इधर उधर करना चाहते हैं तो आपके लिए वर्कलोड नहीं है। दोस्तों जो तीसरा कमेंट आया है मेरे पास, ये जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या इस नौकरी में जो है हम इस नौकरी के साथ जो है क्या हम दूसरी नौकरी की तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो नौकरी होती है Junior Assistant की, ये फिक्स टाइम इसका होता है, 10 से 5 की नौकरी होती है। इसमें जो है वर्कलोड भी आपका बहुत ही ज़्यादा नहीं होता है, जिससे जो है आप दूसरी नौकरी की तैयारी आसानी से कर सकते हैं। और इसमें जो है आपको टाइम भी भरपूर मिल जाता है और रेगुलर वर्क के अलावा आपको हफ्ते में एक दिन संडे की छुट्टी भी मिल जाती है और राजकीय अवकाश भी आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। तो इसलिए आप जो है इस नौकरी में बने रहने के साथ साथ आप दूसरी नौकरी की भी तैयारी आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद एक क्वेश्चन है कि क्या भविष्य में Junior Assistant की और वैकेंसी आएगी। तो दोस्तों हाँ, ज़रूर आएगी Junior Assistant की वैकेंसी, क्योंकि अभी सुनने में आया है कि जो उत्तर प्रदेश सरकार है वो वैकेंसी निकालने वाली है, जिसमें जो है Junior Assistant का अलग अलग विभाग में अलग अलग पद खाली हैं, उन सब पे जो है भर्तियां लाई जाएंगी और जो है आप इसकी तैयारी करते रहिए, भर्ती आएगी। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों वो ये है कि क्या 10 साल में प्रमोट होकर 4200 ग्रेड पे की नौकरी मिल जाती है, डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है या ऑटो फिलअप। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बता दूं कि हर 5 साल में आपको एक प्रमोशन लगभग देखने को मिल ही जाता है, जिसमें जो है आपको 10 साल में आप प्रमोट होकर 4200 ग्रेड पे की नौकरी जो है आपको मिल जाती है।
और जहां तक एग्ज़ाम की, डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम की या ऑटो फिलअप की बात है तो ये अलग अलग विभाग में अलग अलग क्राइटेरिया होता है, उस हिसाब से आपका जो है प्रमोशन किया जाता है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों वो ये है कि टाइपिंग कीबोर्ड कैसा होता है, हार्ड होता है या सॉफ्ट होता है। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि जब आप टाइपिंग करने जाएंगे तो आपको वहां पर जितने भी देखने को मिलेगा सामान वो जो है सभी अच्छी क्वालिटी के होते हैं, तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए क्योंकि कीबोर्ड में आपको कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगी। इसके बाद जो दोस्तों अगला क्वेश्चन है वो ये है कि क्या Junior Assistant की वैकेंसी जो हर साल आती है। तो दोस्तों अभी तक जो देखने को मिला है वो ये कि 2015, 16, 17 और 19 में जो है Junior Assistant के कुछ खाली पद की वैकेंसियाँ आई थी जो हमें अभी तक देखने को मिला है। तो इससे ये लगता है कि आने वाले भविष्य में भी Junior Assistant की हमें भर्तियां देखने को मिल सकती हैं। दोस्तों इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि ग्रेजुएशन न हो तो कोई प्रॉब्लम। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, अगर आपका ग्रेजुएशन नहीं है और ये जो वैकेंसी देखने को मिलती है ये 12th पास प्लस CCC पे देखने को मिलती है, तो इसमें आपका एक ये नुकसान है, ग्रेजुएशन न होने के कारण जो 10 नंबर आपको एकेडमिक मिलता है वो नहीं मिलेगा, जिसके कारण आपको रिटर्न में जो है काफ़ी अच्छा खासा मेहनत करना पड़ सकता है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि टाइपिंग में एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको एक बात ये बता दूं कि टाइपिंग में जो है आपको 95% प्लस जो है एक्यूरेसी होनी चाहिए, तभी आप Junior Assistant का टाइपिंग निकाल पाएंगे। दोस्तों इसके अलावा भी अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ही कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।